नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं यूपी स्कॉलरशिप को लेकर एक नई अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है, जिसको जानना काफ़ी आवश्यक है। तो सबसे पहले आप यहाँ देख सकते हैं हमारे मोबाइल स्क्रीन पर एक आर्टिकल है जो आज के पेपर में निकला है। यहाँ पे लिखा गया है, छात्रवृत्ति और शुल्क भरपाई की भुगतान प्रक्रिया तेज करने के निर्देश, जिला अधिकारी 10 मार्च तक संदिग्ध डाटा पर लेंगे निर्णय। तो चलिए जान लेते हैं पूरी बातों को। शासन ने 26 लाख और विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति एवं शुल्क भरपाई के लिए भुगतान की प्रक्रिया में तेज करने के निर्देश दिए हैं। तीसरे चरण के ऑनलाइन आवेदनों में मिले संदिग्ध डाटा को जिला स्तरीय अधिकारियों को भेजकर उनसे 10 मार्च तक इन आवेदनों पर निर्णय लेने को कहा गया है। प्रदेश में छात्रवृत्ति एवं शुल्क भरपाई के दो चरण पूरे हो चुके हैं। तीसरे चरण के लिए 10 जनवरी तक आवेदन लिए गए थे। शासन ने चालू वित्तीय वर्ष में बावन लाख छात्राओं को योजना से लाभान्वित करने का लक्ष्य रखा है। इसके तहत तीसरे और अंतिम चरण के करीब 26 लाख और छात्राओं को भुगतान किया जाना है। एनआईसी ने डाटा की जांच करके इसे जिला स्तरीय अधिकारियों के लॉगिन में भेज दिया है। इस पर अंतिम निर्णय जिला स्तरीय अधिकारियों को ही लेना है। उसमें कहा गया है कि जो छात्र 21 फरवरी तक अपनी खामियों को सुधारते हैं, जरूरी होने पर छात्रों से संबंधित दस्तावेज की हार्ड कॉपी देखकर निर्णय ले। जिला अधिकारियों को 10 मार्च तक डाटा अंतिम रूप से पोर्टल पर लॉक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूरी बातों को बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश जो स्कॉलरशिप का फॉर्म लास्ट में भराया था 10 जनवरी तक जिनका फॉर्म भरा गया था तीसरे चरण में, अगर उनके फॉर्म में कोई भी गलती है तो इसके लिए करेक्शन डेट आ चुकी है, जिसको आप 21 फरवरी तक करेक्शन करके अपने स्कूल में हार्ड कॉपी जमा कर सकते हैं। और इसी के संबंध में अंतिम चरण में 26 लाख छात्रों को भुगतान किया जाना है। इसी के संबंध में सरकार ने जिला स्तरीय अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जल्द से जल्द स्कॉलरशिप की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए। तो उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।